तो दोस्तो आज की वीडियो में हम आपको बताएंगे कि अगर आपको कम बजेट में मिन्स आपके पास फंड कम है और आपको इंट्राडे ट्रेडिंग करनी है तो आप सुरुआत कैसे करोगे तो ये वीडियो उन लोगों के लिए भी हलफुल हो सकते है जो बिगिनर है या फिर कोई इंट्राडे ट्रेडिंग करना चाहता है लेकिन उसे ये नहीं पता चल रहा है कि कितना फंड डालू कैसे स्टार्ट करू तो अगर आप इस तरह के कोई कन्फूजन में है तो ये देखोगे तो देखे टाटा स्टील ओन जीसी और ये जो सारे स्टॉक है ये 25 स्टॉक है जो निप्टी 50 के कॉंस्टिट्यूंट्स है इनसे निप्टी 50 बनती है उसमें से 25 स्टॉक हमने ले लिए है अब यहां पर क्या करना है कि ये जो 25 स्टॉक हमने लिए है वो इस तरह के stock लिए हैं जिसकी intraday trading करने पर हमें जो intraday की margin लगती है वो कम होती है वो यहाँ पर ही हमने बता दी है आपको कि suppose आप Tata Steel में trade करना चाहते हो और उसकी 10 quantity आप buy करना चाहते हो intraday में तो आपको 200 रुपे लगेंगे अगर 20 quantity होगी तो 400 रुपे लगेंगे अगर 30 होगी तो 600 वैसे 800, 1000 और 100 quantity होगी आपको आपको लेनी है तो 2000 आपको price देनी पड़ी कि इतना margin लगेगा तो यहाँ पर जैसे चीजे बताई गई है उस हिसाब से आपको decide करना पड़ेगा कि आपके पास fund कितना है अगर suppose आपके पास 10,000 यार 15,000 है तो आपको क्या करना है इसमें से कोई भी 5 stock pick करने वो कैसे pick करने है कैसे उसका chart बगेरा देखना है कैसे आप trade लगाओगे सारी चीजे stop loss profit सारी चीजे मैं अभी आपको बताऊंगा simply अभी देखो जो भी चीजे बताई जा रहे है उसको समझो ओके तो यह जो stocks हमने लिए है वो आपको कम fund में भी आप intraday trading कर सकते हो जैसे अगर 10 quantity की बात करें वैसे 10 quantity में trade नहीं की जाती लेकिन अगर beginner हो 10,000 15,000 आपके पास है और start करना चाहते हो तो वह वाले case में आप यहां पर देख पाऊगे कि आप आपके पास कम fund होगा फिर भी आप trade कर पाऊगे मिन सीख पाऊगे चीजों को सीख पाऊगे तो जैसे अगर 10 quantity मुझे लेनी है तो मैं 5 stock या 10 stock ले लूँगा यहां से यह 25 में से कोई भी 5 stock अब वो कैसे pick करने है 5 stock वो भी मैं आपको बताऊगा आप 10 stock भी ले सकते हो लेकिन 5 stock आप track कर पाऊगे अच्छे से इसलिए मैं बता रहा हूँ 5-6 stock पर try करना आप 2 भी ले सकते हो एक ही stock पर भी काम कर सकते हो सीखने के लिए otherwise आपको कुछ चीज़े पता है तो ज्यादा stock ले सकते हो मेरे इसाब से 5 आपके लिए ठीक रहेगा तो यह जो stock लिए है इसमें margin की जरूरत कम पढ़ती है जैसे अगर आप हिंडाल को के 10 stock लेते हो इंट्राडे के लिए तो 900 रुपे आपको आपके पास fund होना चाहिए वैसे ही यह सारे जोड़ लोगे आप हिंडाल को JSW Steel, Sun Pharma, Indusin Bank और M&M यह stock मैंने क्यों pick किये है तो यह जो सारे stock है उसमें से मैंने देख लिया कि कौन से stock में कितनी volatility है तो देखें आप यहाँ पर देख पाओगे intraday volatility की बात करें तो वो low volatility माने उसकी जो moment होती है वो काफी कम होती है एक दिन में पास से लेके 6 या फिर 4 या 3 points की मिन्स इतने price की moment रहती है उपर नीचे तो वो low volatility में मैंने वो stock को डाल दिया medium में मैंने वो wallet stock लिये है जिसमें 8 से लेके 15 तक की price की moment रहती है मिन्स अगर आप buy करोगे तो आपको 8 point का या 15 point का profit हो सकता है या फिर इतना loss हो सकता है तो वो volatility हम medium volatility बोलेंगे high volatility मिन्स 15 से 20 या 25 तक की भी आपको moment मिल सकती है तो वो wallet stock को मैंने high volatility stock अपने इसाब सही मैंने decide कर लिया सारे chart वगरा track करके अब इसमें से मैंने ये 5 stock को pick कर लिया अब ऐसा ही नहीं कि ये 5 को ही pick करना है actually तो हमारे पांस जो watch list होगा ये 25 stock का रहेगा क्योंकि हम जानते है के 10,000 ही हमारे पांस है या 15,000 है अगर ज्यादा है तो अच्छी बात है लेकिन मैं 10,000 15,000 के हिसाब से बात करूँगा तो आप खुद देख लिजे अगर 10 quantity buy करते हो आप हिंडाल को की तो 900 रुपे लगेंगे 1400 JSW Steel में लगेंगे 2000 यहाँ पे 2300, 2700 तो 10,000 11,000 में आपका काम हो जाएगा इंट्राडे में अब volatility के हिसाब से यहाँ पे track क्या है लेकिन आपको volatility पे ज्यादा focus नहीं करना है तो अगर 10,000 11,000 12,000 15,000 है तो आप 10 quantity 20 quantity आप buy कर सकते हो जिसे साब से आपके पास fund है अब क्या करना है आपको अब यह जो 25 stock है यह 25 stock में से हमें trade कौन से वाले stock में करना है क्योंकि हो सकता है यह 5 आपको stock ना भी मिले trade करने के लिए हो सकता है कम stock मिले कैसे तो उसके लिए क्या करना है आपको यह stockage का एक application है फ्री में मिल जाता है आपको description में link मिल जाएगी वहाँ से आप इसे download कर सकते हो तो stockage का यह जो free version है वो आपको download करना है एक 2 MB का है ज्यादा size नहीं है तो यह कुछ interface आपको नजर आएगा अब यहाँ पे आपको scan में जाना है यह वाला option equity में scan पे जाना है जैसे scan पे जाओगे तो आपको क्या करना है volume and delivery scan पे जाना है और यहाँ पे आपको पहले वाला जो option है volume and delivery scan उसके उपर click करना है और यहाँ पे आपको जो last पाला option नजर आ रहा है high trade and delivery quantity उसके उपर click करना है अब यहाँ पे आपको कई सारे stock मिल जाएंगे लेकिन जहाँ तक बात है हमारे पास जो stock है हमारे watch list में वो stock पे हमें काम करना है तो हम क्या करेंगे इसे filter करेंगे यहाँ से filter करने के बाद हम जाएंगे यहाँ पे nifty 50 पे क्योंकि यह जो 25 stock है हमारे वो nifty 50 से बिलोंग करते तो nifty 50 के जो stock होंगे वो ही यहाँ पे filter होंगे जो filter हमने लगा है अब apply करेंगे तो nifty 50 के जो 50 stock है वो सारे filter होंगे और उसमें जिनका भी higher trade होगा और delivery quantity होगी वो यहाँ पे नज़राएगा यह पिसले दिन के लिए होगा जैसे आज एक नवंबर है तो 31st October का जो end of the day जो भी data होगा वो यहाँ पे नज़राएगा तो market खतम होने के बाद यह चीज़े आपको करने है अगले दिन के लिए ओके अब यहाँ पे हम stock pick करेंगे तो हमने higher trade and delivery quantity वाले stock nifty fifty के लिए डॉक्टर रिड़ी हमारे list में नहीं है हमने जो list बनाया है उसमें डॉक्टर रिड़ी नहीं है तो जो हमारे list में है वो stock पे हमें काम करना है जैसे भारत petroleum corporation limited है क्या हाँ यह stock है यह कौन से वाला है भारत petroleum corporation limited अब क्या करेंगे हम simply यह वाले stock को हम हमारे list में डाल देंगे कौन से list में तो यह जो list बनाया हमने उसमें यह भारत petroleum तो अगले दिन के लिए हमें यह trade करना है तो इसको हम highlight कर देंगे आप अपने हिसाप से किसी भी हिसाप से आप इसको highlight कर सकते हो जैसे मैंने इसे इसको yellow color दे दिया चलिए कोई भी color दे सकते हो आपको सिफ highlight करने के लिए तो भारत petroleum पे मुझे एक November को काम करना है यह हमने सोच लिया अब भारत petroleum जब दूसरे दिन open होता है जो कि आज 1st November है हमने यह अगले दिन ही pick कर लिया क्योंकि यहाँ पे जो data आपको नजर आ रहा है 31st October 2022 का अगले दिन का data जैसे अगले दिन की market करना होती है यह काम आपको करना है ओके तो भारत petroleum हमें मिल गया कि इसमें higher trade है और delivery quantity भी अच्छी है तो यह कल के लिए हमें trade करना है अब अगले दिन आपको क्या करना है एक तो आपने stock तो पहले pick कर लिया अब एक है दूसरा ntpc भी है महिंद्रा महिंद्रा भी है तो यह तीन मिल गया आपको अब ज्यादा नीचे नहीं जाना है दो तीन stock यहां पर मिले अगर उपर ही 5 मिल जाते है तो अच्छी बात है तो हमें तीन stock मिल गए भारत petroleum जो हमारे list में है दूसरा वाला था ntpc और महिंद्रा महिंद्रा तो यह तीन पर काम करेंगे तो पहले भारत petroleum corporation limited वह देखेंगे तो देखें इसका volatility low है तो अब यह हमें तीन या चार point का मिन्स यह तीन या चार price की जो moment होगी अगर 250 होगी तो 254 ही मिल जाएगा आपको या फिर 246 पर वह मूग करेगा तो चार पांच पॉइंट की इसके अंदर moment होगी ज्यादा तर यह होता है तो बारत petroleum पर मैं कैसे काम करूंगा अगली दिन आपको ट्रेडिंग व्यू का चार्ट पर आना है और यहां पर आपको बारत ओके तो BPCL का जो चार्ट है वो चार्ट आपको यहां पर लगाना है और 15 मिनिट का चार्ट लगाना है ओके यह था 31st December का डेटा कौन सा वाला यह वाला ओके अब market जब open होती है अगले दिन देखे यह पहले वाली candle है ओके 9-15 को ओके 15 मिनिट का चार्ट है हमारा टाइम प्रेम 15 मिनिट के रहेगी तो हमने mark कर दिया के पहले दिन का अगले दिन का जो पहला candle है 15 मिनिट का उसका high और low हमने mark कर लिया किसका जो हमारे list में है वो वाले stock का अब इसका अगर high breakout होगा तो वहाँ पे हम buying करेंगे और अगर इसका low breakdown होता है तो वहाँ पे हम sort करेंगे जैसे आप देख रहे हो के आज के दिन के अगर बात करें मैं ये थोड़ा जो चली ये जो season break है ना इसे थोड़ा मैं थोड़ा dark कर देता हूँ ताकि आप अच्छे से देख पाओ देखिए ये दिन को market close हुई थी अगले दिन के लिए ये पहली जो candle है 9.15 की है उसका high और low हमने mark कर लिया अब जैसे ये high और low आप mark करोगे आपको पांच मिनिट पे चले जाना है तो के time frame क्या होगी पांच मिनिट की ये जो line अपने high और low पे mark किया वो वहाँ पे ही रहेगी तो 5 मिनिट के chart में हम चले गए अब जब भी ये high और low आपने mark कर था उसके उपर अगर breakout होगा तो आप buying करोगे अगर breakdown होगा तो आप sell करोगे लेकिन आज ऐसी कोई opportunity बनी नही तो हमने बारत petroleum pick तो किया था लेकिन trade मिला नहीं चले अगला stock कौन सा था तो अगला stock था हमारा NTPC तो अब हम NTPC पे जाएगे यहाँ पे watch list में आपको डाल देना है जो भी stock पे आप काम करना चाहते हो वो trading view में आप डाल देना अगर आपको यह नहीं पता है कैसे डालना ह वो आप देख सकते हो हमारी channel पे आपको मिल जाएगा चले तो दूसरा जो हमारा stock है वो है NTPC तो अब हम यहाँ पे NTPC चले NTPC को हमने track कर लें यह नहीं कि आपको trading view पे यह सारी चीज़े कर पाऊगे आप अगर कोई और platform यूज कर रहे हो तो वहाँ पे भी charting में यह सार मिनिट का है 15 मिनिट का हम चार्ट लगाएंगे 15 मिनिट का चार्ट लगाया तो पहली जो candle है ओके 1st November की यह वाली है चले यहाँ पे यह डिलिट कर देते हैं सारी चीज़े ओके जो पहली candle है तो अब इसका हम high और low mark कर लेंगे 15 मिनिट की candle का कर दिया अब यहाँ पे सीधा यहाँ ड्रेट नहीं करना है आपको पांच मिनिट के चार्ट में जाना है ओके तो वह लाइन वहाँ पे रहेगी हाई-लो की लेकिन अब आपको यह नजर आएगा कि पांच मिनिट की एक candle यहाँ पे ब्रेक आउट दिया यह वाली candle यह ब्रेक आउट दिया लोजिंग पे लेनी है ओके closing पे entry लेनी है आपको बीच में ही candle stick की moment चालो है जब closing होगी और closing इसके उपर रहती है तो आप यहाँ पे buying करोगे अब यह buying बन गया आपका stop loss क्या होगा तो यह वाली candle है जिस candle पे अपने entry लिए है उसका low आपका stop loss रहेगा तो देखे इसका low कितना है 176.60 तो समझ लिए 176 है ओके यह होगा आपका stop loss ओके अब आपने जहां entry ली थी entry ली थी आपने closing पे तो closing कितना था 177 ओके 176 का आपका stop loss है 177 मिन्स एक point एक point का ही आपको यहाँ पे stop loss रखना है और डेड़ गुना या दो गुना आपको target रखना है ओके अगर दो गुना रखो होगे तो वो हो जाएगा एक सो एक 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 सो असी या असी के आजू बाजू होगा ओके तो देखिए यहां पर आप stop loss रखोगे 179 ओके तो सॉरी आपका target रहेगा 179 तो 179 उन तो आपको एचिव कर लिया है आप खुद देख सकते हो यह अभी भी moment हो रहे 182 तक पहुँच गई है तो target आपका मिल गए आपको अब आप कहोगे यहां पर यह 10 quantity हमने बाय की होती तो 10 रुपे का 20 होती तो 20 रुपे का 100 quantity होती तो 100 रुपे का 200 रुपे का profit हो इसमें मिलेगा क्या तो देखिए यहां मिलने वाली बात नहीं जैसे जैसे आप काम करते चाहोगे चीजे स सीखोगे जैसे जैसे सीखोगे वैसे वैसे आपकी quantity भी बढ़ेगी और हो सकता है यह 5 stock के हरें के आप 100 quantity बाय करोगे तो वह वाले किसमें 2-3 यहां पर तो 3 stock है अगर 5 stock होगे तो 5 की मुमेट एक तरह की तो नहीं होगी कई बार आपको अच्छा खासा profit भी हो जाएगा तो यह simply आपको सिखाने के लिए मैं बता रहा हूँ कि अगर कम budget है आपके पास तो भी आप trading सीख सकते हो ऐसे या फिर आपको trading में confusion हो रही है आप जानते तो लेकिन confusion हो रही है तो यह चीज आपको help करेगी 50 quantity buy करो अगर 3 stock मिल गया है तो 50 quantity buy कर लो क्योंकि 5 नहीं मिले 35 quantity buy करो या फिर 30 quantity buy करो अगर 30 करोगे तो यहाँ पर 30 पर आपको 2.60 रुपे, 70 रुपे, 100 रुपे मिल जाएगा तो यह सिप चीजे सिखाने के लिए मैं बता रहा हूँ otherwise इतनी कम quantity में कोई काम नहीं करता लेकिन अगर आपको सीखना है तो 10,000 15,000 से भी आप अच्छा कासा पैसा बना सकते हो, ओके, लॉस में नहीं रहोगे, ओके, चलिए, अब तीसरा स्टॉक कौन सा था, वो भी देख लेते हैं, तीसरा था हमारा, M&M, ओके, महींद्रा और महींद्रा, चलिए, इसमें जाएंगे अगर तो, M&M, अगर यहां पे हम पिक कर लेते हैं, यह रहा है, चलिए, पंदरा मिनिट के चार्ट में जाएंगे, तो आप देख सकते हो, पंदरा मिनिट के चार्ट में, देखे, अगले दिन हमने पिक किया था, तो अगले दिन का, पांच मिनिट का जो, पंदरा मिनिट का जो कैंड 5 minutes पे जैसे जाओगे आप तो यहाँ पे नीचे breakdown हुआ है क्या देखेंगे हाँ breakdown तो हुआ है लेकिन यह green वाली candle है तो वहाँ पे entry नहीं लेंगे और fever आपने देखा कि बार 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 यह सारी देखें यहाँ पे आपको entry मिल भी जाती है लेकिन यह कई सारी week create हो गई अब यह क्या हो गया हमने already एक low mark किया हो था उसके नीचे भी कई लोग हो गये तो यह अब यह वाले low हो जाएंगे आपके support तो यहां पे entry नहीं बनती है आपको trade नहीं लेना है अगर यहां पे यह सारी भी create ना होती और यहां पे breakout हो जाता जो first breakdown होगा वहां पे आपको sell करना था लेकिन breakdown तो हुआ लेकिन यह green वाली candle थी तो वहां पे entry नहीं बनती है तो proper indication नहीं बिली तो यहां पे आप trade नहीं बना ऐसा समझ सकते हो otherwise आपने कोई trade ले भी लिया तो आपका stop loss हेट हो गया तो इस हिसाब से इसमें trade नहीं बना तो यह बात हुई कि आप कैसे stock पीक करोगा आपको यहां पे अब आपको यहां पे नजर आया होगा कि यह तो जो stock हमने बताया आप dr. ready भी ले सकते हो लेकिन देखे उसका price कितना ह okay dr. ready अगर आप margin पे buy करने जाओगे जैसे हम बात करें अगर done के platform की तो आप कैसे डून पाओगे चले मैं आपको बताता हूँ देखे यह done discount broker है और उसके अंदर हमने nifty 50 के सारे stock यहां पे डाल के रख्या हो अगर acn paint की मैं बात करूँ तो जैसे मैं buy पी यहां पे click करता हूँ तो यहां पे quantity आपको ड़नी है trading के लिए intraday trading माने यह के 10 quantity मैं लूँगा तो 6321 रुपे मेरे पास होने चाहिए इसमें intraday करने के लिए तो यह तो मैं नहीं ले पाऊंगा क्योंकि कम हमारे पास fund होगा वीप्रो की बात करें तो वीप्रो में अगर 10 quantity में हम जाएंगे तो 706 में हमें 10 quantity मिल जाती है वीप्रो की तो क्या वीप्रो हमारे लिए हाँ तो इसे आपको अपने watch list में डाल देना है और यह सारे stock पर आपको काम करना है slowly and gradually यह सारी चीज़े आप सीखोगे आपको पता चलेगा कि अब मैं ज्यादा quantity में कैसे काम करूं कौन से stock पर मुझे काम करना चाहिए वो सारी चीज़े आपको नजर आएगी यह जैसे watch list यहा के रखना है watch list बना देना है और अगले दिन कैसे trade करना है तो मैंने बताया है कि जैसे दिन खतम होता है आपको यह stockage का जो platform है उसे use करना है उसके इंदर scan में जाना है volume and delivery में जाना है और यहां से filter से आपको nifty 50 के stock pick करना है यहां पर nifty 50 के stock डालने तो already हमने 25 तो हमारे watch list म है तो वो 25 में से जो भी यहां पर आपको दिखाई देता है end of the day अगले दिन उसी में trade करना है और अगले दिन क्या फिर से बोल दू अगले दिन आपको वो stock पे watch रखनी है 15 मिनिट का चार्ट देखना है 15 मिनिट का जो पहला candle मलेंगा उसका high और low mark कर लेना है अगर high breakout होता है तो वहां पे आप buying करोगे अगर low breakdown होता है तो वहां पे आप sell करोगे बस इतना ही करना है बाकी चीजे क्या है कि आपको manage करना है कि आप कितनी quantity buy करना चाहते हो okay तो यह आप देख सकते हो 10 quantity 20 यह approach figure हमने लिए हर रोज यह market price change होती रहती है लेकिन यह approach अभी के लिए figure लि आपके लिए trading के लिए वो stock आप peak करोगे और इसके उपर काम करोगे और quantity depend करता है अगर आप अच्छे खासा अगर आपके पास अच्छा खासा fund है तो वह वाले case में आप 100 quantity भी buy कर सकते हो और आपको means जो भी benefit होगा वो बड़ा benefit होगा अगर stop loss भी heat होगा तो वो भी आपक उतना ही बड़ा होगा तो सीखना है अगर या फिर आप एक proper means decision लेना चाहते हो लंबे वक के लिए के जिसमें आपको कम loss रहे और आपका profit अच्छा रहे तो उसके लिए ये एक चीज मैंने आपको बताई है इस हिसाब से अगर आप चलोगे तो आप profit लेके ही overall तो आपको profit होगा एक मैने के बाद आप देखोगे तो profit में रहोगे ये हो सकता है कि आपको थोड़ा profit कम नजराएगा लेकिन loss होने के chances काफी कम हो जाते है तो ये कुछ चीजे हमने आपको बताए अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है तो प्लीज वीडियो को लाइक करें शेयर कर मैं हूँ रभी पर्मान साइनिंग ओ थेंक यू थेंक यू सो मच